आर्ट सिनेमा छोड़कर क्यों स्मिता पाटिल ने कमर्शियल फिल्मों में ली थी एंट्री, जानते हैं। स्मिता पाटिल बॉलीवुड की वो अभिनेत्री है जिन्होंने आर्ट और कमर्शियल दोनों सिनेमा पर अपनी अदाकारी का हुनर दिखाया है। पर्दे पर एक पक्की फेमिनिस्ट के किरदार से छाप छोड़ने वाली स्मिता ने कभी नहीं सोचा था कि वह कभी कमर्शियल फिल्मों की ओर रुख करेगी। हालांकि एक दौर आया जब उन्होंने अपना फैसला बदला और गुस्से में एक नई शुरुआत की। आपको वो चर्चित किस्सा तो याद होगा कि कैसे नमक हलाल में स्मिता पाटिल को स्टार अमिताभ बच्चन के साथ बरसात वाला डांस करके खूब रोई थी। खुद उनकी बहन ने इसका किस्सा सुनाया था। स्मिता बड़ी बजट की फिल्मों में काम नहीं करना चाहते थी। उनका प्यार तो हमेशा आर्ट सिनेमा को लेकर रहा। जिस आर्ट सिनेमा के लिए स्मिता ने बड़ी-बड़ी फिल्में कुर्बान कर दी, उसे छोड़ वह क्यों कमर्शियल फिल्मों की ओर गई, इसका खुलासा खुद एक्ट्रेस ने किया था। Smita Patil national award winning actress थी, जिनका पैरेलल सिनेमा को ऊंचाई पर ले जाने का बड़ा योगदान था। उन्होंने मंथन, हरजन, निशान, भूमिका, चक्र और बाजार समेत कई बड़ी फिल्मों में काम किया है। यूँ तो वह पैरेलल सिनेमा का चेहरा था, लेकिन एक वक्त आया जब वहाँ से भी उन्हें दरकिनार कर दिया जाने लगा। इस बात से झल्लाई एक्ट्रेस ने खुद से एक वादा किया और कमर्शियल फिल्मों में दमदार रोल निभाए। एक पुराने इंटरव्यू में स्मिता पाटिल ने आर्ट सिनेमा, जिसे उस वक्त स्मॉल सिनेमा भी कहा जाता था, उसे छोड़ कमर्शियल फिल्मों की ओर रुख करने की वजह भी बताई। स्मिता पाटिल को जब आर्ट सिनेमा से उस तरह का तवज्जो नहीं मिला तो उन्होंने ठान लिया कि वह कमर्शियल फिल्मों के जरिए इंडस्ट्री में एक अलग जगह बनाएगी। स्मिता पाटिल ने आर्ट सिनेमा को छोड़ कमर्शियल फिल्मों को रुख किया और शक्ति, नमक हलाल जैसी तमाम फिल्मों में काम किया। राजेश खन्ना के साथ उनकी जोड़ी हिट थी। दोनों ने एक साथ दिले नादान, आखिर क्यों, अनोखा रिश्ता, अंगारे, नजराना और अमरूद जैसी फिल्मों में काम किया है। छोटे से करियर में स्मिता पाटिल ने अस्सी से ज़्यादा फिल्मों में काम किया है। साल उन्नीस सौ छियासी में मात्र इकतीस साल की उम्र में अदाकारा का निधन हो गया था और आज यह अपने काम के जरिए फैंस के दिलों में जिंदा है।